के जनिनी ने किये हैं जगन से जगन पाप भक्त भाव से भरे भरत को ये भान है और प्रण से अधिक प्राण धारते हैं रगुनात वनिया वचन नत जेंगे अनुमान है किन्त जग के प्रलोभनों में फसी के कही को पादु का प्रसंग एक मौन समाधान है कि राम के चरण रजिका मिले जो एक कड़ सुर राजिका भी पद्धूल के समान है एक बात मेरी माने मुझे प्रसंग सुनाया था और वो प्रसंग ये था कि नलो नील पुल बना रहे हैं सेत वंदरामिर शुरम का जो पुल बनाया और उस पुल पे वो राम का नाम लिखते हैं और पत्थर तेरने लगते हैं भगवान राम ने भी एक कंकड़ी उठा के फैंकी वो डूब गई तो बड़े संकट में पढ़े यह किया हुआ कि मेरे नाम लिखा हुआ पत्थर तेरव मैं कंकड़ी फैंकता हूँ डूब जाता हूँ डूब जाती है तो हनुमान जी ने क्या कहा और वस मैं एक मेरा च्छन सुली मेरा इसमें कुछ नहीं है मुझे सुनाया गया मुझे संसकार में मिला मैंने उसे कविता में बांधिया कविता सुनिएगा नल नील पाहनों पे राम नाम लिख लिख सेत बांधते हैं और फूले न समाते हैं नल नील पाहनों पे राम नाम लिख लिख सेत बांधते हैं और फूले न समाते हैं भारी भारी शिलाखंड डूबना तो दूर रहा भार हीन काठ जैसी नौका उतराते हैं देखा देखी राम ने भी कंकडी उठाई एक फैकी वहीं डूब गई बड़े सकुशाते हैं तभी राम भक्त हनुमान ने कहा कि ना था आपके करों से छूट सभी डूब जाते हैं सीता जी कहती है कि सोने का हिरन है इसको लेके आओ राम समझाते हैं कि सोने का हिरन नहीं होते हैं ये कोई माया वाया है लेकर नहीं मानती हैं और सीता जी के कहने से राम चले जाते हैं सोने का हिरन के पीछे और सीता जी पहुंच जाते हैं सोने की लंगा में और जह वहां सोने ही सोना है वहां उन्हें राम याद आते हैं क्या भी डंबना है कि जब उनके साथ राम थे तब उन्हें सोना चाहिए था और जब सोना ही सोना था तब उन्हें राम चाहिए है अब ये गलती हम सब करते हैं तो सीता कोई साधान विष्टरी थोड़ी थी, जनक की पुत्री, वैदेही, वैदविदेह की पुत्री, मर्यादा पुर्षोतम की पत्नी, तो विश्व मोहिनी सरूपा जननी को मोह लिया जाने कौन मोहिनी थी सोने के हिरन में, किसको पकड़ें, किसको छोड़ें, विश्व मोहिनी सरूपा जननी को मोह लिया जाने कौन मोहिनी थी सोने के हिरन में, वेई शोक मगन हैं अशोक वाटिका में, कुबेर बंद रावड के कंचन सदन में, एक और मायावी मारीज छदम वेश धारें, एक और सारा जग जिन की शरन में, और की तो कौन कहें, जान की न जान पाएं, ग्राहे और ग्राहे कौन जग के चैन में, एक शंद सुनिए ये, बहुत बढ़िया शंद सुना रहा हूँ, सीता जी से मिलने जाता है रावड, और कहता है कि हमारी तरफ देख के बात करो, सीता जी तिनके की उट से बात करती है, मंदोधरी को ये बात बहुत बुरी लगती है, कि इतना बलशाली पूरा ग्यानी, और उसका इतना अपमान हो रहा है, तो जब वो लोटती है तो व्यंग मन्दूधरी करती है रावड पर करती है मन्दूधरी रावड पर आपक्षा अपमानित होके आगए लोटके अगर तुम मारीज को हिरन बना सकते थे तो राम बनके क्यो नहीं कई शीता के सामने तो वो जानते कि राम आ गए तो उनकी नजर उठ जाती, तुम्हारी एक्षा पूरी हो जाती, तुमने उनसे जाके प्रासना की, उन्होंने तिनकी की उट से देखके तुमसे बात की और ये तुम्हारा अपमान था, तो मेरा च्छंद सुनीजे, व्यंग मंदोदरी बहुत प्रीतन उमगती, बोला दशीश, ये भी चाल चल देख चुका, ठगनी कुचाल मेरी मुझे को ही ठगती, और जब जब राम का सरूप उधारता हूं, तो पराई हर नार मुझे जननीशी लगते हैं,